नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हम लोग बात कर रहे थे धारिता की। धारिता हम लोगों को, अब आपको बता दूं, मैं एक बार फिर से याद दिला दूं कि ये छत्तीसगढ़ बोर्ड की परीक्षा 2023 के लिए फास्ट ट्रैक रिवीजन का कोर्स चल रहा है। इस बारे में और जानकारी ये है कि कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए मैं अभिनव तुषांशु पांडे आप लोगों को परीक्षा की तैयारियां करवा रहा हूं। इसके अलावा गणित, रसायन, physics, बायो, english, इन सारे सब्जेक्ट्स पर class12th के लिए और इसके साथ साथ सारे सारे विषयों पर कक्षा 10वीं की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी भी आपके अपने प्लेटफॉर्म Abhipsa पर हो रही है। आपने अभी तक अगर हमें हमारे वीडियोस देखने के बाद में इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। यदि आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप वापस से प्लेलिस्ट में जाएं, हर एक विषय की डिटेल डिस्कशन है उसे ज़रूर देखें। और फिर अगर आपको हमारे एडिशनल सपोर्ट्स की ज़रूरत है तो Abhipsa का जो प्लेटफॉर्म है ये आपको एंड्रॉयड प्ले स्टोर से डाउनलोड करते बन जाएगा। और यहाँ पर हमारी वीडियोस के अलावा आपको मिलते हैं short notes, mind map, one to one mentorship और इसके साथ साथ कैरियर काउंसलिंग का एडिशनल सपोर्ट भी है, जिससे आपको कॉलेज पाने और उसके बारे में प्लान्स बनाने के लिए बहुत ज़्यादा सहयोग मिलने वाला है। तो आज ही डाउनलोड करें। चलिए आइए देखते हैं कि आज हमारे चर्चा का विषय क्या है। जैसा कि हम लोगों को पता है कि विद्युत विभव एवं धारिता के बारे में हमने बात चल रही थी, हम लोगों ने समांतर प्लेट संधारित्र के बारे में बात ऑलरेडी कर ली है और अब हम आगे बढ़कर कहाँ कहाँ देख रहे हैं, हम आवेशों की संधारित्र की ऊर्जा देख रहे हैं। अब आवेशित संधारित्र की ऊर्जा के लिए आप फिर से एक समांतर प्लेट संधारित्र के बारे में सोच लो। यहाँ पर इनके बीच की जो दूरी है d है और अब हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है धनात्मक आवेश और यहाँ पर ऋणात्मक आवेश इस तरीके से लगे हुए हैं। हम लोगों ने इसे पहले से चार्ज करके रखा है, पहले से इसमें आवेश डाले जा चुके हैं। अब अगर आपको जानना है कि इसमें कुल मिला के ऊर्जा कितनी संचित होगी तो आप ये सोचिए कि आपने क्या किया, आपने इस बिंदु से एक इलेक्ट्रॉन उठाया और उसे d दूरी का विस्थापन देते हुए यहाँ लेकर गए। अब जब यहाँ पर आप लेकर जाएंगे तो आपको कुल मिला के जितना कार्य करना पड़ेगा उतना ही जो है आपको यहाँ पर जो है ऊर्जा का जो संचयन होगा। अच्छा, ये जो हमें जानकारी है कि जितना विस्थापन करेंगे और किए गए कार्य, तो हमें पहले से पता है कि प्रति एकांक आवेश किए गए कार्य को हम क्या कहते हैं, विभव कहते हैं। भाई यही तो पता है हमको कि ये यहाँ पर, अब यहाँ से जो है अगर हमें छोटा सा कार्य dw निकालना है तो हम क्या करेंगे, V विभव पर जो है इन दोनों प्लेटों के बीच में जो V विभवांतर है उस पर एक छोटा सा आवेश dq ये विस्थापित कर देंगे तो हमें कुल मिला के कार्य पता चल जाएगा। अब छोटा सा आवेश dq अगर हमको पता है तो कुल मिला के आवेशों के लिए किए गए कार्य का मान हम इसका समाकलन करके जो है निकालते हैं, तो यहाँ पर भी हमको समाकलन करना पड़ेगा। अब आप बताइए कि संधारित्र के बारे में हम, हमको और क्या पता है? संधारित्र के बारे में हमको पता है कि C बराबर Q बटा V होता है। अगर हम जो है V का मान निकालें तो V बराबर हो जाएगा Q बटा C, और ये जानकारी हम यहाँ डाल देते हैं तो हमको मिल जाएगा W बराबर W बराबर समाकलन, और यहाँ पर मिल जाएगा Q बटा C और dQ। अब ये क्योंकि एक नियतांक है तो एक बटा सी बाहर हो जाएगा और W का मान हो जाएगा एक बटा सी और समाकलन Q dQ। आपको पता है कि इसका समाकलन कैसे निकालेंगे भाई, जो भी भा <clears throat> यहाँ पर इसकी जो भी घात होगी उसमें एक की वृद्धि करके और बढ़ी हुई संख्या का भाग दे देंगे। तो यहाँ पर Q की घात एक है तो एक की बजाय Q का वर्ग हो जाएगा और बटा दो हो जाएगा, और ये जो है इसके बाहर हमको मिलेगा एक बटा सी और ये मान हो जाएगा W का। अगर आप यहाँ से ध्यान से देखें तो आपको मिलता है <clears throat> W बराबर एक बटा दो Q का वर्ग बटा C। अब और हमको क्या पता है, हमको ये पता है, हमको और क्या पता है, हमको ये पता है कि ये क्योंकि C बराबर Q बटा V होता है, तो अगर हम जो है यहाँ पर से देख लें तो V बराबर Q बटा C होता है, यहाँ पर Q का वर्ग बटा C है, तो हम लिख सकते हैं W बराबर एक बटा दो और ये Q बटा C और एक और Q। अब ये Q बटा C तो V होता है तो W का मान हो जाएगा एक बटा दो QV। इसी तरीके से एक और चीज जो अगर हम देखना चाहें तो यहाँ पर देखिए Q को हम लोग लिख सकते हैं CV। आपको यहाँ से तिर्यक गुणा करें तो Q बराबर हो जाएगा, Q बराबर हो जाएगा CV, और ये, ये जो है मान अगर हम यहाँ डाल दें तो हमको एक सूत्र तो आ, कुल मिला के ऊर्जा के लिए क्या मिला था, W बराबर हाफ क्यू वी, W बराबर एक बटा दो क्यू वी, ये तो हमको पता ही है। इसके साथ साथ हम क्या कर सकते हैं, W का मान हो जाएगा, देखिए Q के बदले हम सी, सी वी डालेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा दो सी वी और गुणा वी, और ये हो जाएगा एक बटा दो <clears throat> एक बटा दो सी वी का वर्ग, और ये भी जो है इसमें कुल संचित ऊर्जा का मान हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमारे पास तीन सूत्र हैं, W बराबर, चलिए लिखते हैं, हमारे पास तीन सूत्र हैं, U बराबर एक बटा दो Q का वर्ग बटा C, फिर U बराबर होता है एक बटा दो C V का वर्ग और U बराबर होता है एक बटा दो क्यू वी. और इस प्रकार से हमको तीन सूत्र मिले किसी भी संधारित्र में संचित ऊर्जा के मान के लिए। ये आपसे तीन अंक में पूछा जाने वाला सवाल बन सकता है। हम बढ़ेंगे आगे और अब आवेशों का पुनर्वितरण देखेंगे। आवेशों का पुनर्वितरण होता क्या है, चलिए देखते हैं। हमारे पास में एक संधारित्र है जिसमें हम लोगों ने Q1 आवेश डालकर रखा है। इसी प्रकार से हमारे पास में दूसरा संधारित्र है जिस पर हम लोगों ने Q2 आवेश डालकर रखा है और इनकी अपनी अपनी धारिता है, इनके बीच में अपना अपना विभवांतर है। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने इन आवेशित संधारित्रों को एक दूसरे से जोड़ दिया तो अब हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर ये दोनों प्लेटें हैं, इनके बीच का विभवांतर एक जैसा हो जाएगा, तो विभवांतर V हो जाएगा। अच्छा, कुल आवेशों की मात्रा क्या ये जो है बदल जाएगी? तो बिल्कुल नहीं बदलेगी। सारी ऋणात्मक प्लेटें एक साथ जुड़ी हुई हैं और सारे के सारे धनात्मक प्लेटें एक साथ जुड़ी हुई हैं, तो इनमें जो है कुल आवेशों का मान तो नहीं बदलेगा, इसलिए कुल आवेश Q बराबर हो जाएगा Q1 धन Q2। अब देखिए कि यहाँ पर जो है ये Q1 क्या होता है, हमारे पास सूत्र था C बराबर Q बटा V। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो हमारे पास में जो है Q1 का मान हो जाएगा Q1 बराबर C1 V1 और Q2 का मान हो जाएगा Q2 का मान हो जाएगा C2 V2। इस तरीके से हम लिख सकते हैं Q बराबर C1 V1 धन C2 V2। अब आप ध्यान दीजिए कि इन ये किस तरीके से जुड़े हुए संधारित्र हैं। ये जुड़े हुए संधारित्र हैं समांतर प्लेट संधारित्र, और समांतर प्लेट संधारित्रों में संधारिता का मान क्या होता है, C बराबर C पैरेलल बराबर C1 धन C2। तो इस तरीके से जो इनकी नई धारिता हो जाएगी वो हो जाएगी C बराबर C1 धन C2। अब आप बताइए कि Q बटा C क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर Q बटा C विद्युत विभव का मान हो जाएगा और इस तरीके से इनका नया विभव बन जाएगा V बराबर Q1 V बराबर Q बटा C और ये हो जाएगा C1 V1 धन C2 V2 बटा C1 धन C2। ये इनकी नई धारिता हो जाएगी। इस तरीके से हम देखते हैं कि किसी भी दो संधारित्रों को अगर हम इस प्रकार से जोड़ें तो उनमें आवेशों की मात्रा समान रहती है और लेकिन उनकी धारिता में परिवर्तन आता है, कुल धारिता बदल जाती है और इनका दोनों के बीच में नया जो विभवांतर है वो भी समान रहने वाला है, लेकिन उसका मान हम इस सूत्र से निकाल सकते हैं।
ये बात समझने के बाद में जब हम लोगों ने आवेशों का पुनर्वितरण देखा तो अब हम ये सोचने का प्रयास करेंगे कि क्या यहाँ पर ऊर्जा के मान में कोई परिवर्तन आया है, और इस परिवर्तन को देखने के लिए आइए बढ़ते हैं ऊर्जा के ह्रास की ओर। हम पहले ऊर्जा की बात करेंगे तो ऊर्जा मान लेते हैं कि U one, you one जो है ये पहले की ऊर्जा है, मतलब पहले संधारित्र की ऊर्जा है, और इसका मान ले लेते हैं हम, ये हो जाएगा एक बटा दो सी वन वी वन का वर्ग। ये चीज़ हम लोगों ने अभी अभी देखी है कि ऊर्जा का मान देखिए सी वी का वर्ग होता है, तो you one का मान हो जाएगा एक बटा दो सी वन we one का वर्ग, तो ये हो गया। इसी तरीके से दूसरी जो ऊर्जा है, मतलब दूसरे संधारित्र की ऊर्जा है, उसको हम लिख सकते हैं एक बटा दो C one C two V two का वर्ग, और ये दोनों ऊर्जाएं मिला करके जो है ये प्रारंभिक ऊर्जा है, प्रारंभिक ऊर्जा है। ये ऊर्जा तब की है जब हम लोगों ने दोनों संधारित्रों को अलग-अलग रखा था। अब हमें नई ऊर्जा की आवश्यकता है। नई ऊर्जा के लिए फिर से हम सी वन we one, तो you to का मान हम लिख सकते हैं you to बराबर एक बटा दो, नई धारिता क्या है सी वन धन सी टू, और नया विभव क्या है C one V one, C one V one धन सी टू we to और पूरे का बटा सी वन धन सी टू, और इस पूरी मात्रा को हम लोगों ने विद्युत विभव देखा था। यहाँ देखिए C one V one plus C two V two divided by C one C two, ये विभव का मान है और इस पूरे का वर्ग, और ये हो गया अंतिम ऊर्जा या अंतिम ऊर्जा। अब प्रारंभिक और अंतिम ऊर्जा के बारे में हमें पता चल गया। यदि इनका अंतर शून्य होगा तो ऊर्जा का कोई ह्रास नहीं हुआ, यदि इनका अंतर धनात्मक हुआ तो ह्रास हुआ है, और यदि इनका अंतर ऋणात्मक हुआ तो ऊर्जा बढ़ी है। लेकिन ऊर्जा के संरक्षण के नियम के बारे में हम जानते हैं। और दूसरी बात यह है कि जैसे ही हम दोनों संधारित्रों को एक दूसरे से चिपकाएंगे वैसे ही वहां पे चिंगारी उठेगी, फिर जो है तापमान में वृद्धि होगी और कुछ ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में व्यय हो जाएगी। इसी को हम ऊर्जा का ह्रास कहते हैं। और ये उस ऊर्जा का जो ह्रास है, इन you one ऋण you to करेंगे तो हमें ऊर्जा के ह्रास का मान मिल जाएगा। तो हम करते हैं ऊर्जा के ह्रास के लिए डेल्टा यू बराबर U one minus U two, U one minus U two. अब जो है यहाँ से हम गणनाएं कर सकते हैं। तो चलिए आइए गणनाओं के ऊपर ध्यान देते हैं। ये हो जाएगा एक बटा दो सी वन we one का वर्ग धन एक बटा दो सी टू we to का वर्ग ऋण एक बटा दो और सी वन धन सी टू, और यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा सी वन we one धन सी टू वी टू और पूरे का बटा सी वन धन सी टू और इस पूरे का वर्ग। यही चीज़ हम लोगों ने देखी है, C one V one C two V two और पूरे का वर्ग। अब जो है ये अंतर निकालना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बटा दो को बाहर निकाल लेंगे, एक बटा दो हम बाहर निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर हो जाएगा सी वन वी वन धन वी वन का वर्ग धन सी टू वी टू का वर्ग ऋण। अब देखिए यहाँ पर जो है अंश का जो है अलग वर्ग करेंगे और हर का अलग वर्ग करेंगे, तो यहाँ पर इसका भी वर्ग होगा और ये वर्ग जो है इसको काट देगा तो हमको मिलेगा बटे में सी वन धन सी टू। अच्छा, अब जो है हम इसकी बात करते हैं, तो यहाँ देखिए ये हो जाता है, यहाँ पर ये हो जाता है ए धन बी और पूरे का वर्ग बराबर ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी। तो यहाँ पर हो जाएगा ए का वर्ग मतलब ए का वर्ग मतलब ये हो जाएगा सी वन वी वन पूरे का वर्ग धन सी टू वी टू पूरे का वर्ग धन दो C one C C one दो C one V one C two V two और ये मात्रा। अब देखिए क्या यहाँ पर जो है ये चीज़ हम लोग अगर यहाँ पर भी गुणा कर दें तो क्या पूरे को जो है हम उस तरीके से लिख सकते हैं, बिल्कुल अच्छी बात हो जाएगी। तो हम यहाँ पर कर लेते हैं सी वन धन सी टू, इसका पूरे का गुणा कर देंगे सी वन वी वन का वर्ग धन सी टू वी टू का वर्ग और इसमें जो है घटा देंगे। तो अब हम इसको देखते हैं तो सी वन का वर्ग वी वन का वर्ग धन सी टू का वर्ग वी टू का वर्ग धन दो C one C two V one V two और इस तरीके से। अब यहाँ पर जो है हम पूरे का बटा जो है यहाँ पर सी वन धन सी टू कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो आपको और क्या चीज़ें नज़र आती हैं, चलिए अगले पेज में देखते जाते हैं। सी वन और यहाँ पर देखिए C one C one C one का वर्ग वी वन का वर्ग, तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटा दो हम लोगों ने निकाल रखा है बाहर, और यहाँ पर हो जाएगा सी वन का वर्ग वी वन का वर्ग। यहाँ हम लोगों ने कहाँ तक बात कर ली, हम लोगों ने हम लोगों ने इसका गुणा इसके साथ कर लिया, अब इसका गुणा इसके साथ करेंगे तो ये हो जाएगा C one C two V two का वर्ग, तो ये हो जाएगा धन C one C two V two का वर्ग धन। अब हम गुणा करेंगे सी टू का, तो यहाँ पर हो जाएगा C one C two V one का वर्ग, यहाँ पर हो जाएगा C one C two V one का वर्ग धन। अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सी टू का वर्ग वी टू का वर्ग, तो यहाँ पर हो जाएगा सी टू का वर्ग वी टू का वर्ग ऋण। अब यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर हो जाएगा सी वन का वर्ग वी वन का वर्ग, सी वन का वर्ग वी वन का वर्ग ऋण सी टू का वर्ग, सी टू का वर्ग, वी टू का वर्ग, ऋण two C one C two V one V two और पूरे का बटा सी वन धन सी टू। ये बात हो गई, ठीक है। आप दोबारा से मिलान करके देखें तो आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। अब जो जो चीज़ें कट सकती हैं हम उन चीज़ों को काटने का प्रयास करेंगे। तो क्या क्या चीज़ें कट रही हैं चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए सी वन वी वन का वर्ग धनात्मक है और यहाँ पर सी वन का वर्ग वी वन का वर्ग ऋणात्मक है, ये दोनों चीज़ें कट गई। इसी तरीके से यहाँ देखिए सी टू का वर्ग वी टू का वर्ग धनात्मक है और सी टू का वर्ग वी टू का वर्ग ऋणात्मक है, ये दोनों भी चीज़ें कट गई। अब हमारे पास में क्या बचा, हमारे पास में बचा एक बटा दो सी वन धन सी टू, ये हम लोगों ने बाहर निकाल दिया और यहाँ हमको दिखाई देता है C one C two V two का वर्ग धन C one C two V one का वर्ग धन सी वन सी टू और यहाँ पर हो जाएगा, नहीं धन नहीं है यहाँ पर ऋण है, तो ये जो है हो जाएगा ऋण सी वन सी टू, नहीं ऋण दो C one C two V one V two. अब जो है यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर अगर मैं सी वन सी टू को बाहर निकाल दूं तो जो है क्या बचेगा, देखिए सी वन सी टू बटा दो सी वन धन सी टू और यहाँ पर हमको मिल जाता है वी वन का वर्ग धन वी टू का वर्ग ऋण दो वी दो वी वन वी टू. और यहाँ से जो है अगर हम निष्कर्ष निकालना चाहें तो क्या दिख रहा है, ए वन का वर्ग, ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी बराबर ए ऋण बी पूरे का वर्ग। और इस तरीके से हमको जो है ऊर्जा ह्रास मिल जाता है डेल्टा यू बराबर, डेल्टा यू बराबर एक बटा नहीं यहाँ पर है, यहाँ पर हो जाएगा सी वन सी टू बटा दो सी वन धन सी टू और यहाँ हो जाएगा वी वन ऋण वी टू पूरे का वर्ग। और ये जो है क्या है, ये वो पद है जो आपको बताता है कि यदि हम दोनों, हम लोगों ने किन्हीं दो समांतर, दो संधारित्रों को आपस में जोड़ा तो उसमें से कुल मिला के इतनी ऊर्जा का ह्रास होता है। ये बात समझने के बाद में हम बढ़ेंगे आगे और हम देखते हैं कि नुकीले भागों की क्या क्रिया हो सकती है। हम जानते हैं कि एक जो एक जो चालक है, इस चालक में जो है जब हम आवेश डालते हैं तो प्रत्येक भाग में एक समान आवेश आ जाता है, मतलब आवेश समान रूप से वितरित हो जाते हैं। लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि क्योंकि यहाँ पर जो है क्षेत्रफल ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर जो आवेश वितरण हुआ है इसका जो है मान इसमें जो है मतलब आवेश घनत्व का मान जो है वो कम हो जाएगा क्योंकि क्षेत्रफल बड़ा है। और यहाँ पर जो है आवेश घनत्व का मान, आवेश घनत्व का मान जो है वो बढ़ जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या देखते हैं कि जो नुकीले हिस्से हैं वहाँ पर आवेश घनत्व का मान बढ़ जाता है, और क्योंकि आवेश घनत्व बहुत ज़्यादा है इसलिए वहाँ पर विद्युत विभव का मान भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और इस स्थिति में जो है नुकीले हिस्सों से, किसी भी चालक के नुकीले हिस्सों से आवेशों का जो है उसके माध्यम में वितरण होने लगता है, जिसको हम चार्ज लीकेज बोलते हैं। इसी सिद्धांत के ऊपर वैन डे ग्राफ जनरेटर का जो है आ, की रचना की गई है। और ये क्योंकि आपके इस बार सिलेबस के हिस्से में नहीं है इसलिए हम वैन डे ग्राफ जनरेटर के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ेंगे। लेकिन अब आप इसके अनुप्रयोगों के बारे में सोचें, हम हमेशा नुकीले सिरों वाले तड़ित चालक लगाते हैं अपनी बिल्डिंग्स के ऊपर, क्योंकि जितने आसानी से वे आवेशों को जो है माध्यम में छोड़ देते हैं उतनी ही आसानी से वो माध्यम से आवेशों को ग्रहण भी कर पाते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो रिवीजन था इस चैप्टर का वो हो जाता है कंप्लीट। और इसके बाद में अब आप क्या देखने वाले हैं, पूर्व प्रश्न पत्रों के जो महत्वपूर्ण प्रश्न इस टॉपिक से पूछे गए थे, इस टॉपिक से मतलब अध्याय दो से, इन सारे प्रश्नों की हम एक एक करके चर्चा करेंगे। आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहें। हर एक दिन एक नया वीडियो आपकी जानकारी में या आपकी तैयारी में कुछ ना कुछ सहयोग करने वाला रहेगा। और इसलिए जो है आपकी जनरल टेंडेंसी ये होनी चाहिए कि ये चैनल आप सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल वीडियो लगातार देखें और जो है जो जो आपको नोट्स बनाने का मन होता है वो सारे के सारे नोट्स आप ज़रूर बनाएं। अगर आप हमारे एप्लीकेशन में हैं तो आप हमसे डायरेक्ट बात कर पाएंगे और नहीं तो फिर आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर मिलेगा और इन नंबरों की सहायता से आप हमसे संपर्क भी बना सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।